Hello guys, welcome to tech world. Tech world में आपका स्वागत है। मैं दीपक चतुर्वेदी। धर्म परिवर्तन ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो मुझसे कई बार पूछा गया है, उसका मैं पूरा सॉल्यूशन लेके आया हूँ। पहली चीज़, हम धर्म परिवर्तन कैसे कर सकते हैं। दूसरी चीज़, हम धर्म परिवर्तन करने के बाद कौन सा सर्टिफिकेट हमें चाहिए होगा। तीसरी चीज़, किन किन लोगों को धर्म परिवर्तन करने की ज़रूरत पड़ती है, है ना। आगे करें, राइट। धर्म परिवर्तन क्या है? धर्म परिवर्तन एक ऐसा परिवर्तन है जिसमें हम एक कास्ट, एक धर्म से दूसरे धर्म में जाते हैं। जैसे कोई व्यक्ति ए धर्म का है और उसको बी धर्म में जाना है तो वो जा सकता है। कुछ डॉक्यूमेंटेशन होते हैं, कुछ पेपर्स आते हैं, उसके बाद आप चेंज करवा सकते हैं। इसकी दो विधियां हैं। पहली चीज़, आप किसी मंदिर, मस्जिद, चर्च या गुरुद्वारे जाके आप करवा सकते हैं। दूसरी चीज़, कानूनी में अब हमें सबसे बड़ी समस्या, हम समस्या को बताएं। पहली समस्या ये है कि आप इंटरकास्ट मैरिज के बाद सरकारी तौर से आप शादीशुदा नहीं हैं, आपकी शादी नहीं हुई है। उसके लिए हमें एक सर्टिफिकेट चाहिए होगा जिससे ये मान्य होगा कि हमारी शादी हो चुकी है, डॉक्यूमेंट। दूसरी चीज़, अगर हम मंदिर में जाके पंडित से करें तो वो सर्टिफिकेट देगा, मस्जिद में जाके मौलवी से कहें वो भी आपका धर्म परिवर्तन करवाएगा और उसके बाद एक सर्टिफिकेट देगा। ऐसा ही, ऐसा ही चर्च में जाके, ऐसे ही गुरुद्वारे में जाके, है ना। अब हम आगे बात करते हैं सर्टिफिकेट। कानूनी तौर से आप शादीशुदा हैं, इसके बारे में अब जिस व्यक्ति को चेंज करना है, धर्म परिवर्तन करना है कानूनी तौर से, वो सबसे पहले एफिडेविट बनवाएगा। एफिडेविट में लिखवाएगा अपना नाम, पता, पिता का नाम और सारी डिटेल जो उसके पास अभी है। वो अपना ये भी लिखवाएगा कि वो किस धर्म से है, उसके बाद वो अपने ही दूसरे धर्म में जाना चाहता है, ये सारी डिटेल उसके अंदर मेंशन होगी और वो एक वकील से मिलेगा और उसको देगा। ये तो हमारा कानूनी हो गया। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ये पूरी प्रोसेस चल रही है। इसके बाद सेकेंडली प्रोसेस है कि आप एक नेशनल पेपर, न्यूज़पेपर में ऐड निकालें या सूचना दें कि मैं मेरा नाम अब बदल के मेरा नाम ये हो गया है और मैंने अपना धर्म चेंज कर लिया है, बदलाव कर लिया है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये हो गया पहला चरण। दूसरा चरण में आप एक तरीके से कहा जाए गवर्नमेंट की जो न्यूज़ मैगजीन है उसके अंदर आपको एक ऐड या सूचना देना पड़ेगा। सूचना में अब कौन सी है ये? गैजेट ऑफ India, ये एक मैगजीन है जिसमें सरकारी जितने भी कानून हैं वो सारी चीज़ें इसके अंदर डिटेल आती है, राइट। जैसे अभी जितने भी नियम चेंज हुए हैं, किस किन में बदलाव हुआ है, वो सारी डिटेल उसके अंदर मिलेगी। उसके अंदर आपको अपनी सूचना डालनी पड़ेगी। इसके लिए आप एक संचालक, न्यूज़ संचालक, इन लोगों से मिल सकते हैं, इनसे बात कर सकते हैं, इनको ऐड दे सकते हैं, मतलब सूचना दे सकते हैं। गैजेट्स ऑफ India वही मैगजीन है जिसमें सरकारी तौर से नोटिफिकेशन आते हैं, राइट। अगर ये काम सरलता से करना चाहते हैं तो एक आप वकील से मिलिए, दूसरा पब्लिकेशन में के जो अधिकारी हैं उन लोगों से बात करें। इसलिए आपका ये काम पाँच छः दिन में हो जाएगा और सर्टिफिकेट आने में थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। भारतीय संविधान की धारा पंद्रह और पच्चीस के अंतर्गत ये बताया जाता है, ये हमारा अधिकार है कि हम स्वेच्छा से अपना धर्म परिवर्तन कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद, सर्टिफिकेट के बाद हमें किसी भी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। आप हमारी कानूनी तौर से हमारी मैरिज जो है, जो हमारी शादी है वो वैलिड है। दूसरा, हम आधार कार्ड जितने भी पेपर्स हैं गवर्नमेंट तौर से उन सब में अपना नाम चेंज करवा सकते हैं। नोट करने वाली बात यह है कि एक आदमी कितने भी बार अपना धर्म परिवर्तन कर सकता है। दूसरी चीज़, धर्म क्या है? एक व्यक्ति को धर्म कब मिलता है? एक व्यक्ति को धर्म तब से मिलने लगता है जब वो जन्म लेता है। धर्म परिवर्तन करना, ये सारी डॉक्यूमेंटेशन करना, ये सारे मंदिर जाना, मस्जिद जाना, चर्च जाना, एनी अदर गुरुद्वारे जाना, ये सब चीज़ें शारीरिक तौर से आपका चेंज हो सकता है, लेकिन आत्मा से कैसे चेंज होगी?
है ना? शारीरिक तो आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं, लेकिन आत्मा से कैसे चेंज करेंगे? क्योंकि हमने जिस धर्म में जिया है हमें उसकी आदत पड़ चुकी है। हम दूसरे जन्म में, दूसरे धर्म में दिल गवारा करेगा, लेकिन दिमाग कंफ्यूज रहेगा, है ना? दूसरी चीज़, अगर आदमी धर्म परिवर्तन करता है तो वो लालच में भी आ जाता है। लालच कैसा? जैसे S T S C O B C, इन सबको रिजर्वेशन अलग है। सरकारी तौर से बहुत बेनिफिट है S T S C O B C में। दूसरी चीज़, कुछ लोग पैसे दे के धर्म चेंज करवा रहे हैं। तीसरी चीज़, कुछ लोग जो ज़बरदस्ती करके धर्म परिवर्तन कर रहे हैं। एक न्यूज़ आई थी, ये टीवी से संबंधित है वो न्यूज़, कि पाकिस्तान में Hindu महिलाओं को जबरन मुस्लिम बनाया जा रहा है, मतलब मुसलमानी बनाया जा रहा है। ऐसे बहुत से हैं, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि अगर हमारे धर्म के लोग ज़्यादा हो जाएंगे तो वो देश हमारा हो जाएगा, हम उस पर अधिकार कर सकते हैं। अधिकार मतलब वो देश, हम हिंदुस्तान को मान के चलें, हिंदुस्तान में सभी जनजाति, सभी धर्म के लोग रहते हैं, इसलिए भारत कहते हैं। भारत की एकता सभी जातियों, सभी धर्मों को मिला के बनी है और सभी एक दूसरे की इज्जत करते हैं। लेकिन इसी चीज़ में अलग एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इसी चीज़ में अगर एक ही धर्म के लोग ज़्यादा हो जाएंगे तो हिंदुस्तान की जो पहचान थी, जिसमें सारे धर्म जुड़ के रहते हैं, वो धर्म ख़त्म हो जाएगा, वो पहचान ख़त्म हो जाएगी, है ना। अब जैसे एक न्यूज़ और आई थी, सबसे बड़ी बात है कि सरकार अगर कानून बनाती है हम दो हमारे दो, तो मुसलमानों में ऐसा क्यों नहीं है? उनके लिए ये चीज़ लागू क्यों नहीं है? क्योंकि उनका एक नारा है, या फिर हम देखते हैं हम दो हमारे अनगिनत, राइट? क्योंकि उसका कारण भी है, इनके मज़हब में लिखा है और हमारा देश, हमारा संविधान, ये हमारा देश, हमारा संविधान, हमारा कानून हमें ये अधिकार देता है कि ये सारी पर्सनल चीज़ें हैं, इसमें हम कानून लागू नहीं कर सकते। अब ये दोनों बातें हैं ना, how can possible कि हम Hindu हम दो हमारे दो और मुसलमान एनी अदर। Hindu एक्ट में एक शादी होने के बाद अगर व्यक्ति दूसरी शादी करता है तो वो गैर कानूनी होती है और दूसरा वो जेल भी जाता है, क्योंकि उसने संविधान का नियम तोड़ा है।
क्या ये पॉसिबल है मुसलमानों में? एक आदमी कितनी शादी करता है? हमें सोचना चाहिए, हमें इन सब वार्डों में सोचना चाहिए। धर्म परिवर्तन करना सिर्फ आजकल जो चल रहा है, आजकल चल रहा है इंटरकास्ट मैरिज, है ना। दूसरी चीज़, आदमी किसी कंडीशन में आकर वो अपना धर्म परिवर्तन करना चाहता है तो वो सेफली कर सकता है। और धर्म परिवर्तन करने के बाद उसको जो जो दिक्कतें आती हैं, हालांकि मैं बता चुका हूँ, है ना, उन लोगों के लिए सही है, बट मैं नहीं चाहता, है ना, क्योंकि आप धर्म परिवर्तन करके अपने शरीर का नाम चेंज करके आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन आत्मा से कैसे चेंज करेंगे? Thank you. और अगर ये नॉलेजेबल Information आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, Subscribe Kare, शेयर करें। ये न्यूज़ सबके पास पहुंचनी चाहिए, सबको इसकी Information होनी चाहिए क्या है क्या नहीं है।